दोस्तों, New Plan आने के बाद बहुत सारे व्यक्ति को लगता होगा New Plan में परसेंटेज कम हो चुका है। तो Beginner लेवल पर पहले जो अप्रोक्स एक हज़ार रुपये मिलता था, तो क्या अभी भी एक हज़ार रुपया ही मिलेगा या उससे कम हो जाएगा? इसी क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो में मिलने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम New Plan के द्वारा वाइटल लेवल का एक पिन Beginner और Royalty लेवल का एक पिन गोल्ड का Income कैलकुलेट करेंगे, वो भी पुराने प्लान से तुलना करके। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मान लेते हैं कोई व्यक्ति सेल्फ आईडी पर पाँच हज़ार पीवी का प्रोडक्ट परचेज करता है और इसके ए लेग का टोटल पीवी है पंद्रह हज़ार और बी लेग का टोटल पीवी है पाँच हज़ार। इस व्यक्ति का टोटल बिजनेस हो गया पच्चीस हज़ार, यानी कि बीस हज़ार से ऊपर। इसका मतलब यह है यह व्यक्ति Beginner पिन पर है। अब आइए इसका Income old plan और New Plan दोनों से कैलकुलेट करते हैं। अब आप वीडियो को थोड़ा ध्यानपूर्वक देखिए, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे या समझ नहीं पाएंगे। कोई भी पिन का Income निकालने के लिए आपको सेल्फ कमीशन, ए लेग का कमीशन और बी लेग का कमीशन निकालकर तीनों को ऐड करना है। इस प्रकार आप किसी भी पिन का Income निकाल सकते हैं। तो इसी प्रकार इस व्यक्ति का टोटल बिजनेस है पच्चीस हज़ार पीवी, यानी कि यह व्यक्ति अभी सोलह पॉइंट फाइव परसेंट पर है। इसीलिए सेल्फ Income हो जाएगा पाँच हज़ार का सोलह पॉइंट फाइव परसेंट, यानी कि आठ सौ पच्चीस रुपया। अब ए लेग का कमीशन निकालते हैं। आपका ए लेग का टोटल बिजनेस है पंद्रह हज़ार पीवी, यानी चौदह परसेंट पर है। आप सोलह पॉइंट फाइव परसेंट पर है और आपका ए लेग चौदह परसेंट पर है, यानी टू पॉइंट फाइव परसेंट का अंतर है। तो इस प्रकार ए लेग से टू पॉइंट फाइव परसेंट Income आएगा, यानी पंद्रह हज़ार का टू पॉइंट फाइव परसेंट हो जाएगा तीन सौ पचहत्तर रुपया। तो तीन सौ पचहत्तर रुपया आपको ए लेग से आएगा। बी लेग का टोटल बिजनेस है पाँच हज़ार पीवी, यानी कि वह बारह परसेंट पर है। आप सोलह पॉइंट फाइव परसेंट पर है और आपका बी लेग बारह परसेंट पर है, यानी फोर पॉइंट फाइव परसेंट का अंतर है। इस प्रकार बी लेग से फोर पॉइंट फाइव परसेंट का Income आएगा, यानी पाँच हज़ार गुने चार पॉइंट फाइव परसेंट करें तो वो होता है दो सौ पच्चीस रुपया, यानी कि आपको बी लेग से दो सौ पच्चीस रुपया आएगा। इस प्रकार आपका टोटल Income हो जाएगा आठ सौ पच्चीस प्लस तीन सौ पचहत्तर प्लस दो सौ पच्चीस, यानी चौदह सौ पच्चीस रुपया। यह था old plan द्वारा Income. अब New Plan के द्वारा Income कैलकुलेट करते हैं। आपका टोटल बिजनेस पच्चीस हज़ार पीवी है, यानी कि अब आपको सेल्फ Income सात परसेंट प्लस दस परसेंट मिलेगा। मैं यहाँ यह मान के चल रहा हूँ कि आप परचेजर क्लब में शामिल हो चुके हैं, क्योंकि आप Beginner लेवल पर हैं, यानी कहीं ना कहीं आप rcm के लीडर हैं और rcm के लीडर प्रत्येक मंथ प्रोडक्ट परचेज करते हैं। अगर आप प्रत्येक मंथ प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो आप ज़रूर परचेजर क्लब में शामिल होंगे। जिसको परचेजर क्लब के बारे में जानकारी नहीं है वो व्यक्ति इस वीडियो को ज़रूर देख लें। तो यहाँ आपको सेल्फ कमीशन पाँच हज़ार गुने सात परसेंट प्लस बारह परसेंट यानी कि आठ सौ पचास रुपये आएगा।
आपके ए लेग का टोटल बिजनेस पंद्रह हज़ार पी है, यानी फोर पॉइंट फाइव परसेंट पर है आपका ए लेग। आप सात परसेंट पर है और आपका ए लेग चार पॉइंट फाइव परसेंट पर है, यानी टू पॉइंट फाइव परसेंट का अंतर है। तो ए लेग से टू पॉइंट फाइव परसेंट का इनकम आएगा, यानी पंद्रह हज़ार का टू पॉइंट फाइव परसेंट हो गया तीन सौ पचहत्तर, तो आपको ए लेग से तीन सौ पचहत्तर रुपये आएगा। इसी प्रकार बी लेग से आपका पाँच परसेंट का अंतर है, तो बी लेग से पाँच परसेंट इनकम आएगा, यानी पाँच हज़ार का पाँच परसेंट दो सौ पचास रुपये बी लेग से आने वाला है। इसी प्रकार टोटल इनकम 850 प्लस तीन सौ पचहत्तर प्लस दो सौ पचास यानी चौदह सौ पचहत्तर रुपये आएगा। पहले Beginner pin पर आपका इनकम था चौदह सौ पच्चीस और अब आपका इनकम है चौदह सौ पचहत्तर, यानी इनकम लगभग में सेम है। इसका मतलब परसेंटेज कम होने से आपकी इनकम पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। इस प्रकार आप स्टार्टर, ओपनर, ईगल किसी भी वाइटल पिन का इनकम निकाल सकते हैं। अगर आपको किसी खास पिन का Income Calculation चाहिए तो आप कमेंट में बताइए, मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। चलिए अब Royalty का एक पिन गोल्ड का इनकम कैलकुलेट करते हैं। मान लेते हैं यहाँ एक व्यक्ति है जो गोल्ड पिन अचीवर है। इसका मतलब इसके ए लेग का टोटल बिजनेस तीन लाख पचास हज़ार पी वी है और बी लेग का टोटल बिजनेस है एक लाख पंद्रह हज़ार पी वी। और उस महीने उस व्यक्ति ने सेल्फ आईडी पर भी पाँच हज़ार पी वी का प्रोडक्ट परचेज किया है। तो पहले old plan के द्वारा इनकम कैलकुलेट करते हैं। इस व्यक्ति को सेल्फ इनकम बत्तीस परसेंट मिलेगा क्योंकि इसका टोटल बिजनेस तीन लाख पचास हज़ार पी वी से अधिक है। तो पाँच हज़ार का बत्तीस परसेंट यानी सोलह सौ रुपये इसे सेल्फ इनकम आएगा। और ए लेग का कुल बिजनेस है तीन लाख पचास हज़ार पी वी, यानी ए लेग बत्तीस परसेंट पर है और वो खुद भी बत्तीस परसेंट पर है। तो डिफरेंस है जीरो परसेंट, तो ए लेग से जीरो परसेंट कमीशन आएगा। और बी लेग का कुल बिजनेस है एक लाख पंद्रह हज़ार पी वी, यानी बी लेग चौबीस परसेंट पर है। इसका मतलब अंतर आठ परसेंट है, तो बी लेग से आठ परसेंट कम इनकम आएगा, यानी एक लाख पंद्रह हज़ार का आठ परसेंट करें तो वो होता है नौ हज़ार दो सौ रुपये, यानी बी लेग से नौ हज़ार दो सौ रुपये इनकम आएगा। और यह आपको पता होगा जब कोई व्यक्ति Royalty पर जाता है तो उसे मेन लेग से तीन से आठ परसेंट Income Royalty बोनस के रूप में मिलता है। तो इस व्यक्ति को तीन परसेंट Royalty बोनस मिलेगा क्योंकि गोल्ड पिन Royalty का फर्स्ट पिन है और इस पर तीन परसेंट Royalty बोनस मिलता है। तो मेन लेग का कुल बिजनेस तीन लाख पचास हज़ार पी वी है, तो तीन लाख पचास हज़ार का तीन परसेंट निकाले तो वह होता है दस हज़ार पाँच सौ रुपये, यानी इस व्यक्ति को दस हज़ार पाँच सौ रुपये Royalty बोनस मिलेगा। इस प्रकार गोल्ड पिन का टोटल इनकम सोलह सौ प्लस नौ हज़ार दो सौ प्लस दस हज़ार पाँच सौ यानी इक्कीस हज़ार तीन सौ रुपये होगा। अब इसे New Plan के द्वारा कैलकुलेट करते हैं। इस व्यक्ति का टोटल बिजनेस तीन लाख पचास हज़ार पी वी से अधिक है, यानी कि अब इसको सेल्फ कमीशन बाईस परसेंट और परचेजर बोनस दस परसेंट यानी कि बत्तीस परसेंट मिलेगा। यानी पाँच हज़ार का बत्तीस परसेंट करें तो वो होता है सोलह सौ रुपये, तो सेल्फ कमीशन सोलह सौ रुपये आएगा। और ए लेग से जीरो परसेंट कमीशन आएगा क्योंकि सेल्फ भी बाईस परसेंट पर है और ए लेग भी बाईस परसेंट पर है, और सेल्फ बाईस परसेंट पर है और बी लेग का टोटल बिजनेस एक लाख पंद्रह हज़ार पी वी है, यानी चौदह पॉइंट फाइव परसेंट पर है। यहाँ सात पॉइंट फाइव परसेंट का अंतर है, तो बी लेग से सात पॉइंट फाइव परसेंट का कमीशन आएगा।
यानी एक लाख पंद्रह हज़ार का सात पॉइंट फाइव परसेंट होता है आठ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपया, तो बी लेग से आठ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपया इनकम आएगा। और रॉयल्टी बोनस तीन लाख पचास हज़ार का तीन परसेंट यानी दस हज़ार पाँच सौ रुपये आएगा। इस प्रकार New Plan के द्वारा गोल्ड पिन का टोटल इनकम सोलह सौ प्लस आठ हज़ार छः सौ पच्चीस प्लस दस हज़ार पाँच सौ यानी कि बीस हज़ार सात सौ पच्चीस रुपया होगा। यहाँ भी इनकम लगभग में सेम है। इसी प्रकार आप रॉयल्टी का कोई भी पिन का इनकम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और अभी भी आपके मन में कोई डाउट या क्वेश्चन है तो कमेंट में बताएं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय rcm.